हमारे YouTube channel में आप सभी का स्वागत है। Freedom from hospital doctor Darbesh की एक नायाब then है, जिसके माध्यम से वो चाहते हैं कि लोगों को हॉस्पिटल जाने की जरूरत ना ही पड़े और वो घर पर ही उस बीमारी से निजात पा लें। अगर आप भी घर बैठे डॉक्टर दरबेश के बताए नुस्खों से लाभ उठाना चाहते हैं, स्वस्थ और सेहतमंद रहना चाहते हैं, तो इस वीडियो को पूरा देखें। और अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लें और हाँ, हमारे वीडियो को सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।
दोस्तों, मैं डॉक्टर दरबेश आप सभी का स्वागत करता हूं मेरे YouTube channel freedom from hospital में। दोस्तों, अलग अलग तरीके से अलग अलग प्रयोग मैं आपको बताता हूं और इसका फायदा भी आप लोग को होता है। आज मैं आपको दोस्तों जो बताऊंगा वो है लौंग का वाटर, यानी लौंग के पानी का क्या क्या बेनिफिट आप ले सकते हो। लौंग का उपयोग कई तरह से कई रोगों को दूर करने के लिए ayurveda में बरसों से किया जाता है। खासकर लौंग दांतों और मसूड़ों की समस्या के लिए बहुत ही बेहतरीन काम करता है। अधिकतर आयुर्वेदिक टूथपेस्ट लौंग का तेल यानी क्लोव ऑयल का इस्तेमाल करते हैं। इसमें कई तरह के औषधीय गुण मौजूद होते हैं। इसका इस्तेमाल भोजन में भी किया जाता है। यह एक ऐसा मसाला है जो हर भारतीय रसोई में मिल जाता है। लौंग का जो तेल है ये इम्यूनिटी बूस्ट करता है, व्हाइट ब्लड सेल्स का निर्माण भी करता है, कई तरह के संक्रमण से भी शरीर को बचाता है, दांतों और मसूड़ों में सूजन की समस्या दूर करता है, साथ साथ जो ब्लीडिंग गम होता है वो समस्या को भी ठीक करता है, यानी दांत और मसूड़े का पूरा केयर करता है। फाइबर होने के कारण कब्ज, गैस, पेट दर्द आदि में भी यह काफी लाभकारी है। हर रोज अगर एक इंसान एक ग्लास सुबह सुबह लौंग का पानी पीने का आदत करता है तो उसको बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं, आपको आगे बताऊंगा। लौंग में कई तरीके के पोषक तत्व मौजूद होते हैं, जैसे कि antioxidants, vitamin C, vitamin K, manganese, fibre, calcium, phosphorus, potassium, sodium, iron, manganese, zinc जैसे मिनरल से यह भरपूर होता है। शरीर में इन सभी मिनरल्स का महत्व बहुत अधिक होती है। इसमें एंटीबैक्टीरियल गुण होती है जो शरीर को कई तरह के संक्रमण से बचाए रखता है। साथ ही यह एंटीऑक्सीडेंट से भी भरपूर है। एंटीऑक्सीडेंट्स हमारा सूजन और तनाव को दोस्तों कम करता है। इसलिए आप सोचो कि एक ग्लास अगर हमने लौंग का पानी रोजाना सुबह खाली पेट ले लें तो हमें कितने सारे बेनिफिट हो जाएंगे। यह हमारे वजन को भी दोस्तों कम करने में हेल्प करता है, साथ साथ पाचन क्रिया को यह बेहतर करता है। इसका पानी अगर हम रोजाना सुबह पी लें तो सर्दी जुकाम में भी आराम मिलती है। इसको थोड़ा गुनगुने हालत में दोस्तों पीना होता है। जैसे अभी मैंने बताया कि पाचन को भी दुरुस्त करता है, शरीर में जो इन्फ्लेमेटरी यानी सूजन की समस्या है उससे बचाता है। लौंग को आप चबाकर भी खा सकते हैं, इसे भूनकर पाउडर बनाकर गुनगुने पानी के साथ थोड़ा सा मिला के भी आप पी सकते हो चाय के तरह। पानी सुबह खाली पेट पिए, खास करके गर्मी के समय में आप नॉर्मली पी सकते हो, और ठंड और बारिश के समय में इसको हल्का गुनगुने हालत में ही पीना चाहिए। बेसिकली एक इंसान दिन में तीन चार लौंग का इस्तेमाल कर सकता है कंफर्टेबली, इसका कोई साइड इफेक्ट है ही नहीं। तो सुबह चार लौंग को आप कूट के एक गिलास पानी में डाल के उबाल लें और जब अच्छे से उबल जाए तो उसको छान के आप सुबह सुबह पी लें गुनगुने हालत में, जैसे मैंने बताया ठंड और बारिश के समय में। गर्मी के समय में आप इसको नॉर्मली पिएं और जो लोग गुनगुना पीना चाहते हो वो भी पी सकते हो। इसमें देखो शुगर बहुत अच्छा कंट्रोल होता है। जो डायबिटिक पेशेंट हो और जिनका ब्लड मोटा हो चुका है यानी कोलेस्ट्रॉल लेवल बहुत हाई रहता है, बैड कोलेस्ट्रॉल बढ़ा हुआ है, अच्छा कोलेस्ट्रॉल बहुत कम हो चुका है, टी जी लेवल यानी ट्राइग्लिसराइड्स काफी बढ़ के रहती है, हार्ट बीट वगैरह हमेशा बढ़ के रहता है, ब्लड प्रेशर बढ़ी हुई होती है, थोड़ा से चलने से थकान हो जाता है, या फिर आपको ऐसा लगता है कि शरीर बहुत वीक लग रहा है, दिन भर थकान से आप पूरे परेशान रहते हो, नींद बार बार आती रहती है दिन भर और रात को अच्छी नींद नहीं होती है, तो दोस्तों ये बहुत ही बेहतरीन काम करता है। शुगर लेवल को कम करेगा, कोलेस्ट्रॉल लेवल को कम करेगा, ब्लड प्रेशर को कम करेगा, शरीर में जो सूजन है उसको कम करेगा, साथ साथ आपके हड्डी को, आपके स्नायु तंत्रिका को मजबूत करेगा। तो और क्या चाहिए, आज से शुरू करें, सुबह एक गिलास इसको आप पियो और इसका लाभ अपने कमेंट बॉक्स में जरूर डालो। उम्मीद करता हूं सबको इसका लाभ होगा, जिसका जो समस्या है वो हल कर, करेगा। और जैसे जैसे मैंने आपको बताया, हजम से शुरू करके, कंस्टिपेशन से शुरू करके, हड्डियां मजबूती से शुरू करके, नसों की देखभाल और खून को पतला करना, शुगर को कंट्रोल करना, ब्लड प्रेशर को बेहतर करना, माइग्रेन हेडेक से बचाना, आपका मसूड़े को मजबूत करना, गम ब्लीडिंग जिनकी समस्या वो ठीक होगी, जिनको हमेशा मुंह में बैड स्मेल रहता है वो दोस्तों बिल्कुल ठीक हो जाएगा, दांत मजबूत होगी, हेयर और नाखून ये चमकदार रहेगा। दोस्तों उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको अच्छा लगेगा, यार दोस्त के बीच में शेयर करें, साथ साथ मेरी किताब जरूर मंगवा के online Amazon से अपने पास रखो और पढ़ो और उसका इस्तेमाल करो। My health in my hand Hindi अंग्रेजी दोनों लैंग्वेज में है और इसमें ढाई हजार से दोस्तों ऐसे ज्यादा टिप्स हैं, एक्यूप्रेशर का फोटो के साथ पूरी नॉलेज है। तो आशा करता हूं आप भी एक कदम आए और मैं आपका साथ देता जाऊंगा और हम सब अस्पताल और दवाई से दूर रहेंगे और अपना उस पैसा जो बचाएंगे उसको जीवन के दूसरे क्रिएटिव वर्क में उसका इस्तेमाल कर पाएंगे। दोस्तों, इसी बात के साथ इस वीडियो को यहीं पे समाप्त करता हूं। Thank you very much. जय हिंद, जय भारत।